यदि आप SIP के थ्रू Mutual Fund में investment करके पैसा कमाना चाहते हो तो आज के जो लिस्ट में तीन Mutual Fund मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं, कम से कम एक Mutual Fund, क्योंकि तीनों सेम कैटेगरी के हैं, स्मॉल कैप फंड्स हैं, तो इनमें से कम से कम एक फंड आपके portfolio में SIP के लिए होना ही चाहिए। ये आप खुद फील करोगे जब वीडियो पूरा देख लोगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको तीनों फंड के बारे में बेसिक जानकारी, उनके एसेट अंडर मैनेजमेंट से लेकर उनका मैनेजर कौन है, फंड मैनेजर, एक्सपीरियंस कितना है, Expense Ratio कितना है और कब से जो है फंड की लॉन्चिंग हुई थी, सारे जरूरी तीन साल, पांच साल, दस साल का CAGR कितना रहा है फंड का। तो CAGR के बारे में यदि जानना है तो पिछली वीडियो में मैंने आपको डिटेल्ड में विद एग्जांपल समझाया था कि किसी Mutual Fund में SIP या फिर लमसम पर जो रिटर्न मिलता है उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। CAGR यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट जो होता है रिटर्न, जिसको कि हम साधारण भाषा में एनुअलाइज रिटर्न के नाम से भी जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है चैनल में। चलिए शुरू करते हैं। तो ऐसे तीन mutual fund small cap category से आने वाले हैं। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, बहुत ही क्रिस्प वे में वीडियो को हम समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर तीन चीजें आपको समझनी है। एक तो तीन फंड्स के नाम है, स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड है, एसबीआई स्मॉल कैप फंड, दूसरे नंबर पर है NIPPON India small cap fund, तीसरा है एक्सिस स्मॉल कैप फंड। तो यहाँ पर पहले फंड की बेसिक जो जानकारी हमें लेनी है उसके अंदर कौन कौन सी चीजें कवर की गई हैं। एक तो लॉन्च डेट कब थी, कौन सा फंड कब लॉन्च हुआ था, कितना टेन्योर हो गया, क्योंकि यदि हमें पता नहीं होगा कि दस साल हुए, पांच साल हुए और मैं आपसे बोलने लगूं कि पंद्रह साल में आपने यदि पैसे लगाए होते इस फंड में तो आपके इतने पैसे बन गए होते। यदि किसी फंड को लॉन्च होने से अब तक पंद्रह साल हुए ही नहीं है तो मैं कैसे आपके साथ हाइपोथेटिकल फिगर्स जो हैं वो डिस्कस कर सकता हूं। तो इसीलिए मैंने डेटा एक्यूरेसी के लिए लिया है कि आपको पता होना चाहिए जिस फंड में आप निवेश करने जा रहे हो उस स्कीम को लॉन्च होने से अब तक कितना समय हो चुका है और पिछले तीन साल, पांच साल या दस साल के अंदर कितने CAGR से वो ग्रो कर चुका है, तो वहां पर रिटर्न भी आप अच्छे से कैलकुलेट कर पाओगे। तो यहां पर यदि लॉन्च डेट की बात करें तो एसबीआई स्मॉल कैप फंड एक जनवरी 2013 को लॉन्च हुआ था, लगभग 10 साल हो चुके हैं। निप्पॉन जो फंड है ये 16 सितंबर 2010 को लॉन्च हुआ है, 10 साल से भी ज्यादा इसको हो चुके हैं। इसी प्रकार से एक्सिस स्मॉल कैप फंड देखिए 29 नवंबर 2013 को लॉन्च हुआ था, इसको भी लगभग 10 साल हो गए हैं। तो ऑन एन एवरेज सारे ही फंड्स को, तीनों फंड्स को 10 साल जो है लॉन्च होने के बाद से अब तक हो चुके हैं। असेट अंडर मैनेजमेंट की यदि बात करें जो कि होता है AUM, यानी कि SIP plus lump sum amount से कितना टोटल investment इन फंड्स के अंदर आ रखा है, तो इसकी यदि बात करें तो 15,348 करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट जो है वो एसबीआई स्मॉल कैप फंड के अंदर है। इसी प्रकार से 23,701 करोड़ का NIPPON India small cap fund के अंदर है, जो कि तीनों कैटेगरी में सबसे ज्यादा है, और 11,390 करोड़ का AUM यहां पर एक्सिस स्मॉल कैप फंड का है। अच्छा, एक डिस्क्लेमर मैं आपको यहां पर दे दूं कि जैसा कि स्मॉल कैप फंड के नाम से सजेस्ट होता है, तो ये वो कंपनियां होती हैं जो कि स्मॉल कैप फंड में, यानी कि they are manager, they are bound to invest in the companies जिनका कि Market capitalization 500 करोड़ से लेके 5000 करोड़ तक का होता है, वो कंपनियां स्मॉल कैप जो है कंपनियां होती हैं। तो यहां पर रिस्क भी बढ़ जाता है आपके रिटर्न बढ़ने के साथ साथ, तो आपको देखना पड़ेगा और on the basis of last ten years मैं यहां पर आपसे बोल सकता हूं और आप खुद भी फील कर सकते हो कि यहां पर आपका investment करने का डिसीजन, निर्णय बिल्कुल सही साबित हो सकता है, लेकिन वहां पर आपका investment जो होराइजन है, पीरियड है, वो बहुत ज्यादा मैटर करता है। तो यहां पर अगला देखते हैं Expense Ratio. देखिए यहां पर 0.70% यानी कि तीनों ही जो फंड हैं उनका Expense Ratio एक परसेंट से भी कम है। एसबीआई स्मॉल कैप फंड का बात करें तो यहां पर 0.70 का जो है Expense Ratio है। निप्पॉन इंडिया का 0.86 यानी कि 0.86% का जो है Expense Ratio है। इसी प्रकार से एक्सिस स्मॉल कैप फंड का Expense Ratio सबसे कम है, 0.51% का जो है यहां पर Expense Ratio है। तो एक परसेंट से कम का Expense Ratio जिन फंड्स का होता है वो बहुत ही बढ़िया आपके लिए है, क्योंकि जो Expense Ratio होता है ना वो आपके एनुअल रिटर्न में से डिडक्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल यदि किसी फंड ने आपको 10% के CAGR से रिटर्न दिया लेकिन वहां पर Expense Ratio हो एक परसेंट का, तो आपका रिटर्न आएगा नौ परसेंट का। ये सीधा सा Expense Ratio को एडजस्ट होने की प्रक्रिया होती है, ठीक है। अब चलते हैं फंड मैनेजर कौन है वो भी जान लेते हैं। तो एसबीआई के केस में यदि बात करें, आर श्रीनिवासन यहां पर फंड मैनेजर हैं, इनको 19 साल का एक्सपीरियंस है और ये एएमसी भी लगभग 30 साल से पुरानी हो चुकी है, तो अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है, इनका एक्सपीरियंस भी अच्छा है। निप्पॉन इंडिया का यदि बात करें, समीर राच और यहाँ पर दो मैनेजर और भी इनके साथ हैं, उनके नाम यहाँ पर मेंशन नहीं किए हैं, लेकिन मेन जो फंड मैनेजर हैं वो मिस्टर समीर राची हैं। इनको 16 साल का एक्सपीरियंस है। एक्सिस Mutual Fund की जो बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, अनुपम तिवारी मिस्टर जो हैं ये इसके मैनेजर हैं और इनको 7 साल का अनुभव है। इनके साथ एक मैनेजर और हैं लेकिन मेन यही है। तो यहां पर तीन साल का CAGR यदि कंपैरिजन करें तो सबसे ज्यादा जो तीन साल में यहां पर CAGR दिया है वो दिया है NIPPON India small cap fund ने इकतीस दशमलव बहत्तर प्रतिशत का। इसी के साथ छब्बीस दशमलव बीस प्रतिशत का एसबीआई स्मॉल कैप फंड ने और एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने दिया है चौबीस दशमलव पंद्रह का। ऑन एन एवरेज पच्चीस परसेंट का CAGR तीन साल का तीनों का है, जिसमें से कि इकतीस बहत्तर निप्पॉन का बहुत शानदार है, तीनों का ही अच्छा है। जब हम Mutual Fund में निवेश करते हैं तो वो लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई भी यहाँ पर Mutual Fund में निवेश करने यदि आज की डेट में लोग आते हैं तो पांच या दस साल से कम की अवधि के लिए आते हैं, बट बीच में यदि जरूरत पड़ती है तो यहां पर इकतीस परसेंट या पच्चीस परसेंट के रिटर्न लेकर आप निकलते हो तो बहुत अच्छा है ये भी। और पांच साल की यदि बात करते हैं तो लगभग पंद्रह परसेंट और सबसे ज्यादा अठारह दशमलव चौंतीस परसेंट यहां पर जो है एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने रिटर्न बनाकर दिए हैं, सोलह दशमलव सत्ताईस निप्पॉन इंडिया ने, चौदह दशमलव तिरासी एसबीआई स्मॉल कैप फंड ने। अब बात करते हैं मेन मुद्दा जो कि है दस साल का CAGR, क्योंकि मैं जैसा मानता हूं मुझे किसी भी Mutual Fund में यदि निवेश करना है तो वो मिनिमम दस साल के लिए करना है और उससे ज्यादा ही पंद्रह बीस साल के लिए भी मैं उसको कंटिन्यू करना चाहूंगा यदि परिस्थितियां अनुकूल रही और सब चीजें ठीक रही। तो यहां पर दस साल के CAGR की यदि बात करें, एसबीआई स्मॉल कैप फंड ने पच्चीस दशमलव नवासी परसेंट का CAGR से रिटर्न दिया है। और जी निपोन इंडिया की यदि बात करें छब्बीस दशमलव इक्कीस प्रतिशत के रिटर्न दिए हैं। एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने चौबीस दशमलव पंद्रह परसेंट के CAGR से ग्रो किया है पिछले दस सालों में। बेहतरीन वाले रिटर्न ऑन एन एवरेज सारे Mutual Fund ने तीनों कैटेगरी में लगभग पच्चीस प्रतिशत के रिटर्न आपको दिए हैं। अब देख लेते हैं कि इतने रिटर्न पर एक दस हजार रुपए की SIP यदि आपने जब से फंड लॉन्च हुआ था लगभग दस साल, तो अभी तक कितना अमाउंट आपको मिल गया होता या फिर आगे मिलने की संभावना है। और इसी प्रकार यदि आपने दस हजार रुपए की SIP कराई और अगले पंद्रह साल आपने कंटिन्यू करी तो वहां पर आपको कितना कॉर्पस मिल सकता है। क्योंकि मैं मानकर चलता हूं यदि आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो अभी तक आप ये समझ चुके होंगे कि क्योंकि investment का तरीका जो Mutual Fund में है वो लॉन्गर टाइम ऑफ पीरियड के लिए अच्छा है। यदि आप अमाउंट कम रखोगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां पर आपका टेन्योर बढ़ाने से क्या आपका जादू हो सकता है मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि पहले तो हम देखेंगे दस साल में आपने दस हजार की SIP कराई तो तीनों फंड्स में अलग अलग कितना कॉर्पस मिलेगा आपको, ठीक है। उसके बाद पांच साल और बढ़ा दोगे यदि आप केवल दस से पंद्रह साल कर दोगे तो यहां पर देखिए कितना शानदार आपका कॉर्पस ग्रो करेगा। वो देखकर आपका मोटिवेशन कई लेवल बढ़ने वाला है। तो देख लेते हैं कि कितना यहां पर रिटर्न आपको मिलने वाला है। तो दस हजार रुपए की SIP हमने स्टार्ट की और जी दस साल में जो investment अमाउंट जाएगा तीनों ही फंड की कैटेगरी में आपकी पॉकेट से बारह लाख रुपया जाएगा दस साल के अंदर दस हजार रुपए की SIP से। तो रिटर्न जो है दस साल के CAGR से पर्टिकुलर फंड्स में जो भी मैंने आपको पहले बताया है उसी के बेस पर ये कैलकुलेशन मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं। तो यहां पर रिटर्न मिलेगा आपको एसबीआई स्मॉल कैप फंड में चवालीस लाख साठ हजार रुपए का दस साल में दस हजार रुपए की SIP. NIPPON India small cap में आपको मिलेगा पैंतालीस लाख छियासी हजार का, यहां पर थोड़ा सा ज्यादा है। और एक्सिस स्मॉल कैप फंड में यहां पर आपको मिलेंगे दस साल में दस हजार की SIP पर अड़तीस लाख तीस हजार रुपए। ये रिटर्न है केवल, यदि पुट टुगेदर आपका investment अमाउंट प्लस जो रिटर्न आपको मिला है तो ये दोनों चीजें मिलाकर एसबीआई स्मॉल कैप फंड आपको दस साल में बनाकर दे देता छप्पन लाख साठ हजार रुपए। इसी के साथ सत्तावन लाख छियासी हजार आपके निपोन इंडिया वाले फंड में हो जाते और एक्सिस वाले फंड में आपके पचास लाख तीस हजार रुपए हो जाते। एवरेज पचपन लाख रुपए दोनों ने एसबीआई और निपोन ने बनाकर दिए हैं। एक्सिस का जो फंड है वो थोड़ा सा यहां पर लो परफॉर्मेंस दिखाई है, लो नहीं कह सकते उसको। चौबीस दशमलव पंद्रह का तीन साल का CAGR बुरा नहीं होता है, बहुत शानदार है। जब भी मैं आपके साथ आपको पता है कैलकुलेशन शेयर करता हूं, considering the return of last ten year, वो लार्ज कैप कैटेगरी का होता है क्योंकि रिस्क कम रहता है, तो बारह परसेंट से मैं दिखाता हूं, बारह तेरह मैक्सिमम पंद्रह परसेंट दिखा दूंगा। तो यहां पर पच्चीस परसेंट का रिटर्न आप देखिए, तो मेरा सजेशन यही रहेगा इनमें निवेश जरूर कीजिए। कम से कम एक फंड आपकी जो लिस्ट में कैटेगरी portfolio में स्मॉल कैप कैटेगरी से होना ही होना चाहिए। कम से कम जो मैनेजर उसको मैनेज कर रहे हैं, हम पैसे दे रहे हैं तो वो हमारे लिए काम तो करेंगे, तो आपको भी रिटर्न ज्यादा मिलेंगे, मुझे भी, तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो आप देख लेते हैं, तो ये तो कॉर्पस हो गया दस साल के लिए यदि दस हजार रुपए की SIP कराते हो। अब होता है मैक्सिमम रिटर्न वाला केस शुरू। यदि इसको बढ़ाकर आप केवल और केवल दस हजार रुपए की SIP पांच साल से और बढ़ा देते हो ना, पंद्रह साल, जो कि बढ़ा सकते हो यदि आप तीस साल की उम्र में SIP स्टार्ट कर रहे हो तो पंद्रह साल यानी कि पैंतालीस साल की एज, यदि पैंतीस साल की उम्र में भी आप स्टार्ट करोगे तो पचास साल की एज तक आपको यदि इतना फंड मिल जाता है तो आप इमेजिन करके देखिए कि आज तो आपके पास नहीं है, लेकिन अगले पंद्रह साल बाद आप करोड़पति बन सकते हैं बहुत आसानी से। तो कैलकुलेशन देख लेते हैं, कोई हाइपोथेटिकल डेटा पर बात नहीं कर रहा हूं मैं। तो पंद्रह साल के अंदर दस हजार रुपए के SIP आपकी पॉकेट से जाएगा ईच फंड में अट्ठारह लाख रुपया, ठीक है। और यहां पर जो रिटर्न आपको जनरेट होगा, केवल रिटर्न, जो वेल्थ क्रिएट होगी वो बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो SBI small cap fund आपको रिटर्न बनाकर देगा इस अठारह लाख रुपए पर एक करोड़ अट्ठानवे लाख रुपए, मोटा मोटा दो करोड़ रुपए। NIPPON India small cap fund यहां पर बनाकर देगा आपको दो करोड़ छह लाख रुपए का फंड जो है रिटर्न बनाकर देगा। इसी प्रकार से एक्सिस स्मॉल कैप फंड जो बनाकर देगा आपको एक करोड़ साठ लाख रुपए का वेल्थ आपकी क्रिएट कर कर देगा। तो ये पुट टुगेदर यदि बात करें तो यहां पर कॉर्पस जो आपको मिलने वाला है इन्वेस्टमेंट अमाउंट प्लस आपका रिटर्न जो फंड ने जनरेट करके दिया है पंद्रह साल में दस हजार रुपए की SIP पर। तो एसबीआई स्मॉल कैप फंड में यदि आपने किया होता तो आपके बन जाएंगे दो करोड़ सोलह लाख रुपए। निप्पॉन इंडिया फंड में यदि आपने निवेश किया होगा तो दो करोड़ चौबीस लाख रुपए, लगभग सवा दो करोड़ का अमाउंट हो गया। इसी प्रकार से एक्सिस स्मॉल कैप फंड में आपके बनेंगे एक करोड़ अठहत्तर लाख रुपया। तो देखिए कितने शानदार परफॉर्मेंस है। यहां पर एक्सिस स्मॉल कैप फंड थोड़ा सा जो है कैटेगरी में लो है, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस को भी आप डिनाई नहीं कर सकते हो, क्योंकि यहां पर यदि बात करें चौबीस दशमलव पंद्रह परसेंट के CAGR से ग्रो किया है पिछले दस सालों में। तो कहने का मतलब यह है, इसको रखने का मतलब क्या है, यदि आप एक्सिस स्मॉल कैप फंड में निवेशित हो तो आपको डोंट वरी, आपको इसमें इन्वेस्टेड रहना चाहिए, क्योंकि यदि आप यहां पर अपना अमाउंट निकालकर सोचोगे कि अलग मैं SIP स्टार्ट कर दूं एसबीआई स्मॉल कैप में या फिर निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में, उससे बेटर है यदि आपके पास एक्स्ट्रा फंड है और आप SIP कंटिन्यू कर सकते हो अगले दस पंद्रह साल के लिए, तो एक और नई SIP स्टार्ट कर सकते हो considering these ten years of CAGR of SBI small cap fund और NIPPON India small cap fund. तो तीनों ही फंड कैटेगरी में बहुत शानदार हैं। और जो एक्सिस स्मॉल कैप फंड का जो मैंने आपको Expense Ratio बताया था वो सबसे कम है zero point five one percent, although सभी का एक परसेंट से कम है तो बहुत अच्छा है। तो यहां पर यदि विनर की बात करते हो तो विनर है मेरी नजरों में, वैसे तो दो विनर हैं, SBI small cap fund plus Nippon India small cap fund, लेकिन जो फिगर्स हैं वो डेटा बोलता है तो NIPPON India small cap fund जो है वो विनर है। तो आप एसबीआई स्मॉल कैप फंड या फिर NIPPON India small cap fund यदि किसी में भी निवेशित हो तो आपका एक्सपीरियंस कैसा है अभी तक का, यदि आपने वीडियो देखी है तो कमेंट करके जरूर साझा कीजिए। और यदि आप इन्वेस्टमेंट करने का सोचोगे Mutual Fund में, वो भी स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में, तो कौन सा फंड सेलेक्ट करोगे मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी, कुछ मोटिवेशन मिला, एग्जैक्ट फिगर्स जो भी मैंने ली हैं वो स्क्रीनर से बहुत सारे प्लेटफॉर्म आपको मिल जाएंगे, वहां से आप खुद इसको क्रॉस चेक कर सकते हो। जो भी डेटा है, हो सकता है प्रिंटिंग में, टाइपिंग में कभी कुछ उन्नीस बीस या मिस्टेक हो जाए। कंसिडरिंग दैट अगर आपको भी ऐसा कुछ मिस्टेक मिलती है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, क्योंकि ह्यूमन मिस्टेक कई बार हो जाती है, ह्यूमन एरर्स हर जगह पॉसिबल है, कहीं भी हो सकता है, लेकिन मैं उसको कई बार क्रॉस वेरीफाई कर कर ही आपके साथ जो है डेटा शेयर करने की कोशिश करता हूं। Thank you so much for watching, please keep watching investment ka funda. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।